अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा नाम अय्यूब है, मैं मुंबई से। मेरा सवाल ये है कि मैं अक्सर कुरान ऑडियो सुनते रहता हूँ ट्रांसलेशन के साथ। अक्सर जब तर्जुमे में आता है सजदे के बारे में और मैं ऑन द स्पॉट काम करने की वजह से सजदा नहीं कर पाता हूँ, तो मैं कभी-कभी अगले दिन सजदा करता हूँ, तो क्या ये मेरे लिए सही है या गलत है कि इसके बारे में मेरे को वजाहत कीजिए। कभी-कभी भूल जाता हूँ तो कुछ घंटों के बाद या अगले दिन ही मैं सजदा कर पाता हूँ जब मेरे को याद आता है तो।
ये हमारे भाई हैं जो सवाल कर रहे हैं कि Quran Sunte Waqt Sajda की कोई बात आती है तो उस वक्त sajda नहीं कर पाता हूँ, लेकिन बाद में जाके sajda करता हूँ। यानी ये समझ लीजिए कि एक तरह से क़ज़ा की बात कर रहे हैं कि sajda करना चाहिए था वो मैं नहीं किया, लेकिन बाद में करना चाहता हूँ तो क्या दुरुस्त है या नहीं। तो देखिए, मेरी मालूमात में ऐसी कोई बात नहीं है कि अगर आप बर वक्त sajda नहीं कर सके तो बाद में जाके उसकी क़ज़ा करें। तो देखिए, सजदे के बारे में बात याद रखें कि sajda वाजिब नहीं है, ये मुस्तहब अच्छी बात है, लेकिन अगर कोई sajda नहीं कर रहा तो कोई ऐसा मसला नहीं कि कोई वाजिब को तर्क कर रहा है, कोई गुनाह का काम कर रहा है, नहीं कर सका नहीं कर सका कोई मसला नहीं। और अगर करना है तो उसमें भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता नहीं, सजदे में कोई बहुत बड़ा मसला नहीं, कर लेना चाहिए। लेकिन ये जो क़ज़ा की बात है कि बाद में सजदे करना, तो इसके हवाले से मेरे पास कोई दलील नहीं है, इसलिए मैं इसको दुरुस्त नहीं समझता हूँ, इसलिए भी कि ये चीज़ वाजिब नहीं है और आदमी को करना है तो वहीं पर करे, लेकिन क़ज़ा वगैरह के बारे में कोई रवायत मेरे सामने नहीं है, इसलिए क़ज़ा ना की जाए, बल्कि अगर उसको हौसला है, शौक़ है तो उसी वक्त sajda करे, नहीं हो सका तो फिर बाद में इंशाअल्लाह। लेकिन ये क़ज़ा वाली बात, इसके ताल्लुक से मेरे पास कोई दलील नहीं है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।